Hi guys, welcome to my channel A S medico. आज इस वीडियो में हम बात करेंगे air embolism के बारे में बात करेंगे। Air embolism होता क्या है, ये कैसे होता है, आज हम इसी के बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं कि air embolism क्या होता है। जब इंजेक्शन लगाते समय वैन के अंदर कोई बबल, एयर का बबल हमारे वैन में चल जाता है तो उसे air embolism कहते हैं। अब ये air embolism होता कैसे है, आज हम इसी के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं कि जब हम कोई इंजेक्शन लगाते हैं वैन के अंदर तो क्या होता है कि इंजेक्शन लगाते समय वैन के अंदर एयर बबल चल जाता है, मतलब कुछ एयर हमारे वैन के अंदर चल जाती है। यदि एयर बबल का साइज छोटा होता है तो कोई प्रॉब्लम की बात नहीं होती। यदि एयर बबल का साइज बड़ा होता है तो ये एयर बबल क्या करता है कि जो हमारे बॉडी के अंदर वेनस सिस्टम के अंदर जो ब्लड बहता रहता है उसको रोक देता है, और उससे क्या होता है कि ये बबल का साइज धीरे-धीरे हमारे लंग्स तक पहुंच जाता है, और लंग्स में पहुंचने के बाद क्या करता है कि ये पल्मोनरी अरेस्ट कर देता है, मतलब हमारे लंग्स को फेल कर देता है। कुछ कंडीशन ऐसी होती है कि जो ये एयर का बबल होता है जो हमारे दिल में चल जाता है तो वहाँ पर क्या करता है कि ये कार्डिया अरेस्ट कर देता है, मतलब हमारे दिल को भी बेकार कर देता है, काम करना बंद कर देता है। और कुछ कंडीशन ऐसी होती है ये एयर का बबल हमारे ब्रेन में चल जाता है तो उससे क्या होता है कि ब्रेन स्ट्रोक हो जाता है। यदि हम इंजेक्शन लगाने से पहले इंजेक्शन के अंदर जो एयर का बबल होता है उसे बाहर निकाल लें और उसके बाद ही हम वैन के अंदर ये इंजेक्शन लगाना चाहिए। यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। वीडियो देखने के लिए thank you so much.